हेलो बच्चों, वेलकम बैक टू दा फिजिक्स ट्री, आज हम बात करेंगे इलेक्ट्रिक फील्ड की, इलेक्ट्रिक फील्ड, ओके, नया टापिक शुरू हो रहा है, कुलम्स लौ में मैंने काफी चीज बता दिया आपको, और भी चीज़ने बता सकता हूँ, जैसे जैसे ट फील्ड क्या होता है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड ना, किसी भी चार्ज का उसके आसपास की चीज़ों पर क्या एफेक्ट पड़ रहा है, उसको बोलते हैं, तो पहला कुशन दिमाग में आता है, कि सर किसी चीज़ का एफेक्ट कैसे नाप सकते हैं, एफेक्ट को कैसे नाप तो जो तीन दिन से ना नहाने का effect है वो दिखाई दे जाएगा कि नहीं दे जाएगा तुमने किसी को touch नहीं किया तुमने किसी को धक्का नहीं मारा तुमने किसी से बात नहीं करी लेकिन तीन दिन का effect तुरंट सब को दिख जाएगा और तो और कमरे के बाहर कोई खड़ा है तो उसको भी दिख जाएगा कि कैसे सब लोग तुमसे दूर जा रहे हैं कैसे सब लोग रिपल्चन खा रहे हैं समझ रहे हो जा नहीं तो किसी भी चीज का effect हमको दिखाई दे जाता है ठीक है हम experience कर सकते हैं जब हम उसके आसपास जात हैं तो ऐसे ही electric field क्या है electric field is the effect of a charge particle on its surrounding charge particle का उसकी surrounding में effect है ठीक है तो सर electric field कैसा दिखता है भाई पहली बात तो तुमको और मुझको electric field नहीं दिखता ठीक है अगर यह charge particle यहां रखा है plus q तो इसका effect किसको दिखाई देगा दूसरे charge particle को तो इसका effect देखने के लिए आपको क्या लाना पड़ेगा दूसरा charge particle लाना पड़ेगा let's say दूसरा charge particle हमने यहां पे रखा और इसका charge है plus small q छीक है तो इसका effect इसके उपर क्या पड़ेगा obvious सी बात है donor positive charge लिए है तो ये इसको क्या करेगा repel करेगा repel कर दिया इसमें बहुत बड़ी है ये हो गया इसका effect चीक है मान लो ये charge जो है ये है 5 कुलम का charge 5 कुलम का charge है ठीक है और आपने देखा कि इस पर force लग गया भाई force तो आप calculate कर सकते हो ना mass पता होगा acceleration दिख जाएगा भागेगा ये इदर तो आपने calculate किया कि इसके उपर force लग रहा है कितना force लग रहा है इसके उपर electrostatic force लग रहा है 60 newton समझ में आया तो आपने plus q charge के पास एक छोटा q charge रखा और उसके उपर force लगा 60 newton बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया ये हो गया observation बना हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं जिसके अंत तक आपको electric field समझ में आ जाना चाहिए चाहिए अब अब next case में मैंने क्या किया next case में मैंने फिर से ये plus q charge रखा अब दूसरा case है ठीक है ये दोना नहीं है ये दूसरा case में फिर से ये plus q charge रखा और इससे same distance पर एक small q charge रखा लेकिन इस बार small q की value change कर दी small q की value कितनी ली small q की value ली मैंने 8 कुलम तो अब मेरे को एक बात बताओ बिना कुछ pen चलाए बिजा बिना कुछ calculation क्या तुम मुझे बता सकते हो कि इस 8 कुलम पर कितना force लगेगा simple सी बात पूछी मैंने इससे simple बात नहीं हो सकती कोई ठीक है क्योंकि ये ना बचपन से पढ़ते आरे हो तो 12 संतुरी की value इतनी है तो 7 की कितनी होगी दीक है एक प्लस q चार से r distance पर एक small q चार्ज रखा 5 कुलम का 5 कुलम के चार्ज पर इसने कितना force लगाया 60 newton तो 8 कुलम के चार्ज पर ये कितना force लगाएगा बाई ये करने के लिए तुमें electrostats थोड़ी आना चाहिए अपने छोटे भाई भेने अगर चौती पाचवी क्लास में तो उनसे पूछ लो कि बेटा 5 कुलम पर अगर 60 newton force लग रहा है तो 8 कुलम पर कितना लगेगा तो वो तुमें हो सकता है बता दे क्या बता दे कि भाईया 5 कुलम पर 60 newton लग रहा है तो 1 कुलम पर 12 newton लगा और 8 कुलम पर कितना लगेगा 12896 newton बहुत भड़िया तो उसको तारीफ करना उसको ठीक है साबाशी देना और इस बात को समझना कि यहां से यहां तक के transition के लिए तुमने क्या अकल लगाई तुमने अकल लगाई कि इन दोनों के बीच में एक चीज सोची तुमने क्या चीज सोची वो मैं यहां पर बना रहा हूँ star mark नहीं hashtag कर लोगा hashtag तुमने सोचा कि अगर plus q charge यहां पर है okay तो वो same जगे पर same जगे पर इस वाली जगे पर अगर तुम one कुलम का charge रखो q equals to one कुलम का charge तो उस पर कितना force लगाएगा यह तुमने money man calculate किया किया के नहीं किया कोई बोलेगा sir हमसे money man calculate नहीं अब ही pen paper पर कर लो कोई बात नहीं force आया कितना आया 5 कुलम पर 60 newton 60 newton divide by 5 कुलम तो क्या आया 12 newton पर कुलम तो यह जो 12 newton पर कुलम आया वो ही इस point पर electric field कहा जाएगा वाट इस electric field at a point इस दा force पर unit charge experienced by a charge at that point इसको क्या कहा जाएगा यह क्या वाल्यू है newton पर कुलम this force is force per unit charge this is force per unit charge this is force divided by the charge that experience that force force per unit charge पर क्या बोलेंगे electric field strength at that point समझ में आया चीक है इस point पर electric field हुआ 12 newton पर कुलम अगर एक कुलम का charge यहाँ पर है तो उस पर 12 newton लगेगा 2 कुलम का charge यहाँ पर है तो 24 newton लगेगा 5 कुलम का charge यहाँ पर है तो 60 newton लगेगा और 8 कुलम का charge यहाँ पर है तो 96 newton लगेगा तो इस point पर जितना बड़ा charge रखोगे उस पर force उतना जादा लगेगा पर इसका मतलब यह नहीं कि इस point पर field change हो रहा है field हर case में इस point पर कितना था 12 newton per column force लगाने वाला field का हर point पर, हर case में इस point पर field कितना था 12 newton per column क्या electric field distance समझ में आई तुमको नहीं समझ में आई तो कोई बार थी मेरे पास एक और तरीका है इसका screenshot ले ले ना फिर भी एक और तरीका है समझाने का वो समझाने का क्या तरीका है कि मान लो किसी area में electric field है electric field, क्या होता है effect of charge particles चीक है, अगर electric field है इसका मतलब यहाँ पर आजपास charge particles रखे होंगे हमको नहीं दिख रहे, हमको नहीं पता पर इस area में क्या है, electric field तो किसी ने बोला तुमसे भाई यह electric field की calculate करो value calculate करके बता हो जरह इसकी value कैसे calculate करे तो तुम उसको क्या बोलोगे electric field strength calculate करना बहुत असान गाम है, all you need is a charge you place the charge in the field and you look at the charge charge को field में रखो और उसको ध्यान से देखो और देखते ही मत रहो, देखो कि यह भाग रहा है कहीं इस पर कुछ force लग रहा है, इसका कुछ mass है, इस पर क्या calculate करो, calculate करो कि इस पर कितना force लग रहा है जैसे ही आपने field के अंदर कोई charge रखा, उस पर force लगेगा, और जैसे वो force की value आपने calculate करी, आप क्या कर सकते हो, field calculate कर सकते हो, कैसे कर सकते हो electric field at a point is defined as force experienced per unit charge by a charge at that point, इस point पर electric field कितना है, जितना force per unit charge यहाँ पर feel हो रहा है, मतलब की मान लो example के लिए यह charge आपने कितना रखा था 8 कुलंप और इस पर force लगा कितना force लगा 120 newton I care, direction होगी, vector है कोई बात नहीं, बार में कर लेंगे direction की बात तो आप क्या बोलोगी कि यहाँ पर कितना field है simple सी बात है, यहाँ पर जो field है, वो 8 कुलंप 120 newton force लगाता है फिर से सुनने न, यहाँ पर जो field है, वो 8 कुलंप 120 newton force लगाता है तो field कितना है 120 newton लगाता है on 8 कुलंप यानि 15 newton पर कुलंप force लगाता है electric field की strength क्या होती है वो कितना force पर unit charge लगाता है force per unit charge वो कितने newton का force per column charge पर लगाता है उसी को electric field की strength बोलते है electric field की strength की एक direction होगी जो की force की direction ही आएगी यहाँ पर i-cap लिख सकते हैं force i-cap में आई बात समझ में या निए चीक है तो तुम बोलोगे sir आपने ये सिखाया है हमारे teacher ने भी ये सिखाया था फिर suddenly पता नहीं कहां से k q by r square आ गया फिर पता नहीं ये capital q है फिर कभी k small q by r square आ गया और फिर एकदम से ring और disk और line और watt लग गई तो तो ऐसा है formula तो यही है लेकिन different type के charge particles का charge distribution का electric field का formula कुछ-कुछ और आता है सारे के सारे derive सारे के सारे ये derive खुझ से नहीं होते सब के सब इसी formula से होते है समझ मैं है तो electric field at a point in space कितना हुआ मैं लिख देता हूँ क्योंकि लोग न भूल जाते है electric field at a point in space आते हiquer के लोग प्लेस्ट आट पॉइंट जब कोई चीज समझ में नहीं आ रही हो ना, तो अपने दोस्त को पकड़ो, हर किसी का एक दोस्त होता है ने जो नालाइक होता है, और उसको समझाने की कोशिश करो, अगर तुम अपने दोस्त को समझाने की कोशिश करोगे, तो चीज पक्के से तुमको समझ में आ जाएगी, किसी भी पॉइंट पर एक टेस्ट चार्ज को रखने पर वो जितना फोर्स पर यूनिट चार्ज एक्सपिरियन्स करता है, चीक है, तो फील्ड तो यहाँ पर फिक्स है ना, भाई जो भी चार्ज थे, जिन्होंने भी यह फील्ड प्रोड्यूस किया था, चीक है, उनका एक्सपिरियन्स पर यूनिट चार्ज, बहुत बार मैंने बात बोल दिये, बैट जानी चाहिए दिमाग में, इसको कैल्कुलेट करना सीखेंगे अब हम, चीक है, उसको मैं हटा रहा हूँ, चीक है, अब हम देखते हैं कि इलेक्ट्रिक फील्ड ड्यू टू अब पॉइंट चार्ज, कितना होता है, हर एक चार्ज अपनी विसिनिटी में क्या प्रोड्यूस करता है, एक फील्ड, अपना फील्ड प्रोड्यूस करता है, यह एक प्लस क्यू चार्ज रखा, ठीक है, तो यह अपनी विसिनिटी में एक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, कैसा करेगा, वो फील्ड इसके पास वाल इसका field almost negligible हो जाएगा infinity पर चले जाओगे इसका effect zero हो जाएगा क्या ये effect सिर्फ आगे की direction में होगा नहीं अगर आप test charge नीचे रखोगे तो force नीचे लगेगा तो field भी नीचे आएगा test charge पीछे रखोगे तो force पीछे लगेगा field भी पीछे आएगा test charge उपर angle वगेरा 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 ओके ये एक positive charge का field ऐसा दिखाई देता है हर direction में उससे दूर जाता हुआ वज़े सर आपने दूर जाता हुआ क्यों बनाया अरे भाई अभी तो बात करी कि field कैसे calculate करते है कि cb point पर test charge रखते है उस पर force निकालते है और force पर unit charge करते है force कितना होगा test charge पर force होगा k q1 q2 by r square r क्या होगी इनके बीच की distance ओके तो k q1 q2 by r square force लगेगा इस test charge पर मान लो ये कितना आया 50 newton और ये test charge 5 qlm का है तो field कितना हो गया फिर से बोल रहा हूँ ये मान लो वाली चीज़ है न लिखना पसंद दिये मुझे 50 newton force लगा इसके उपर और इस पर charge कितना है इस पर charge है 5 qlm तो यहाँ पर field कितना हो गया 50 newton on 5 qlm यानि field हो गया 10 newton पर qlm तो ये तो मान लो वाली बात है मान लो वाली बात हमेशा नहीं चला सकते तो let's not मान लो ओके formula calculate करते है what is the formula of electric field here formula यारी मैंने कच्रा गंदा कर दिया तो ये force है और इसका ये इसके उपर force लग गया आगे की तरफ और field calculate करने के लिए क्या करेंगे force experienced per unit charge कई लोगों को ये confusion होनाता है divide किससे करना है इस वाले q से या इस वाले q से कभी किसी से कर देते हो अरे भाई जिस पर force निकाला है जिस point पर field calculate करना है उसी point के charge पर force निकालेंगे और उसी के charge से divide करेंगे ठीक है यहाँ पर कोई तीसरा charge रखा है तो उससे तोड़ी divide करते रहेंगे ना इस से divide करेंगे अरे इस point पर field निकाल रहे हो तो इस point पर जो charge रखा है उसका force per unit charge calculate करना है तो यह kqq by r squared divided by small q हो जाएगा kq by r squared यह क्या formula है? Of course इसकी एक direction होगी, हम n-cap लिख देते direction कैसी होगी? इस point इस charge से going away direction जहां पर भी देखोगे going away तो electric field due to a point charge, electric field due to a point charge का क्या formula निकला? kq by r squared कुछ लोग बोलते हैं, सर यह तो directly बता जिया था हमारे हैं इसमें आप इतनी बात क्यों कर रहे हैं? अरे भई, point charge का समझ में आएगा, तब line charge का calculate करेंगे, तब ring आएगा नहीं, तो line से सबके formula याद करोगे तुम, और line से सबके question गलत करके आजाओगे ठीक है, क्योंकि तुम्हें यहीं समझ में आएगा कि apply कैसे करना है ठीक है, तो यह electric field due to a point charge हुआ, kq by r squared इसकी value कितनी आ सकती है? इसकी value आ सकती है 10 newton per kilogram इसकी value आ सकती है 50 newton per kilogram इसकी value आ सकती है 2 newton per kilogram depend किस पर करेगा? यह charge की value कितनी है और हम कितनी distance पर जा रहे है r की value कितनी है? तो फट से एक काम और कर लेते हैं, छोटा सा काम इसका screenshot ले लो मेरे कोई graph और बनाना है फट से screenshot ले लिया तुमने ले लिया बहुत बढ़िया screenshot लेना बहुत अच्छे से आते है तोंको notes लिखोगे नहीं screenshot लेते रहोगे तो हटाते है इसको एक चीज़ में को और बतानी है वो यह कि भाई इसका graph कैसा बनेगा electric field का क्योंकि ना यह graph पर बहुत कुछ न पूसकर आजाओ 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 एक्सिस आ गई बहुत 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 है यह मैंने क्या बनाए electric field पास में strong दूर जाते जाओगे तो weak अगर zero distance पर देखा जाए जिरो distance possible नहीं है तुम्हें पता है न दो points के बीच दो दो particles के बीच जीरो distance कभी नहीं हो पाती लेकिन फिर भी अगर distance बहुत छोटी कर दी जाए ओके बहुत छोटी जारा chemistry वैसे भी नहीं समझ बनाती तो कोई बात नहीं electric field अगर r की value बहुत छोटी कर देंगे इसको almost zero zero इसको बहुत छोटा कर देंगे तो electric field की value बहुत बढ़ी हो जाएगे तो almost infinity को approach करेगा फिर finite values होगी finite values होगी और हम touch नहीं करेंगे पर जब r infinity को reach कर जाएगा जब यह बहुत बढ़ा हो जाएगा तब electric field बहुत छोटा हो जाएगा electric field due to a point charge का graph यह बनेगा इसको समझ लेना यह काम आएगा जब हम multiple electric charges रखेंगे तो यह तुम्हें खूब परिशान करेगा ओके तो इसको draw कर लिया तुमने बहुत अच्छे मैं तूसरी direction में भी बनाना चाह रहा था पर मेरे पास ना जगय नहीं है जगय की बहुत कमी है तुमने पर screenshot थोड़ी दिर पहले लिया था हटाओ इसको प्रो that was close to can themselves जगये बना लेते हम फुदके लिए ऊपने जगया बनालेगं थोडी थोड़ी सी थोड़ी सी смजीए ज़यदा ने ऐख्सिस आगे पीछे किसकर नी पड़ेगी यह एक्सेस पीछे बना दी और यह एक्सेस नीचे बना दी बहुत बढ़िया ठीक है दिको इस ट्रेट लेंड कितना काम आती है अब किसी ने बोला कि सर आपने X को positive या R को आगे की तरफ रखते हुए बनाया तो grab बहुत अच्छा अगर हम पीछे जाते हैं इस charge particle के तो electric field कै अगर X एक्सेस पर आगे बीछे घूम रहे हो X एक्सेस पर घूम रहे हो ठीक है क्या assume कर रहा हूं है कि यह जो R है इसकी जगे आप क्या ले रखे हो आप चुप चाप X एक्सेस पर इधर से उधर घूम रहे हो इसको इस point को इस distance को मैंने X बोल दिया X बोल दिया तो यह X positive भी हो सकता है और negative भी हो सकता है एक्स कर लिया electric field versus X का graph जातर X का graph आता है तो जब यह X negative हो जाएगा मतलब आप इस charge के पीछे चले जाओगे उस time पर electric field की direction change हो जाएगी उस time पर electric field हम क्या बोल सकते हैं कि negative direction में है तो जब draw करेंगे तो पीछे के electric field को negative draw कर देंगे सिधी ब सेम graph पीछे बन जाएगा negative तो electric field due to a point charge I think समझ में आ जाना चाहिए दिखता ऐसा है graph ऐसा draw करते है और formula है के Q by X square लिखू या R square लिखू या मनोज का square लिखू डेपेंड होता है मनोज distance होनी चाहिए between the point जहाँ पर हमें field calculate करना है and the charge I think video काफी लंबी हो गई है यहाँ पर खतम कर देना चाहिए bye bye take care see you later